दोस्तों नमस्कार, मैं जितेंद्र कुमार। तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि Alice blue के Ant mobi 2.0 mobile application पे आप किस तरह से अपना नया mobile number ऐड कर सकते हैं या फिर नया अपना मोबाइल फ़ोन का जो नंबर है वो चेंज कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप किस तरह से अपना नया Email id इसमें डाल सकते हैं या फिर मॉडिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो एक स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो पे अंत तक ज़रूर बने रहें। तो सबसे पहले आपको अपना यूज़र आईडी डालना है। इसके बाद जो भी आपका password है वो सिंपल सा आपको अपना password आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। ओके, ठीक है। फिर आपके पास इस लॉगिन विथ TOTP आएगा। मैंने आपको पिछले वाले वीडियो पे आपको बता रखा है कि TOTP कैसे जनरेट करते हैं। तो आप वीडियो, अगर आपने पूरा वीडियो वो नहीं देखा है तो जाके आप उस वीडियो को देखिए, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, तो आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो गूगल ऑथेंटिकेटर से आप क्या करें, सिंपल सा उस TOTP को लेके यहाँ पे आप डाल दें। जैसे ही आप वो TOTP डालेंगे कुछ इस तरह का विंडो आपको ओपन होगा। ठीक है, तो सबसे नीचे राइट साइड पे आप देखेंगे आपका प्रोफाइल का बना होगा और साथ ही साथ आपका क्लाइंट आईडी लिखी होगी, उसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप देखेंगे जहाँ पे ऐप वाला ऑप्शन है उसके नीचे आएंगे आप, एक बोर्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसमें सिंपल सा आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके ब्राउज़र पे या फिर गूगल क्रोम पे आपका ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे राइट साइड पे आपको 4 डॉट बना होगा, उसमें आपको सिंपल सा क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सिंपल सा क्या करना है, इसको स्क्रॉल करना है ऊपर की ओर। स्क्रॉल करेंगे आपका प्रोफाइल फिर से दिख जाएगा, आईडी दिख जाएगी, इसमें आपको सिंपल सा क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो बहुत सारे आपको ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा my account वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे my account वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो सिंपल से स्क्रॉल करेंगे और आप देखेंगे जो आपका पर्सनल डिटेल है, पर्सनल डिटेल पे आप देखेंगे तो ये जो Email id है, अगर आप मान लीजिए नया Email id इसमें डालना चाहते हैं या फिर इसको एडिट करना चाहते हैं तो सिंपल सा एडिट वाले बटन में क्लिक करेंगे और जो भी आप नई Email id आप डालना चाहते हैं वो Email id आप यहाँ पे डाल दें। इसके बाद क्या करें, सबमिट करें। सबमिट करेंगे तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपके Email id पे क्या जाएगा, OTPs जाएगा।
ठीक है। वो OTP डाल के यहाँ पे सबमिट करना है। विदिन 24 घंटे में आपका क्या हो जाएगा, Email id आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से अगर आपको अपना mobile number change करना है या फिर दूसरा mobile number ऐड करना है तो सिंपल से क्या करेंगे, mobile number के जस्ट बगल में राइट साइड में आपको एडिट का बटन दिख रहा है, आप उसमें क्या करेंगे, क्लिक करेंगे और जो भी आप अपना mobile number डालना चाहते हैं उस mobile number को यहाँ पे सिंपल सा डालें और सबमिट में क्लिक करें। आप देखेंगे कि वो जो मोबाइल आपने डाला है वो उस मोबाइल पे आपको क्या जाएगा, OTP जाएगा। वो OTP क्या करें, यहाँ पे डाल के आप सबमिट करेंगे तो आपका mobile number भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप Email id और mobile number आप चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी और इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। Thank you.